नमस्कार। अगर आप CET की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपका सगा संबंधी CET की तैयारी कर रहा है तो इस वीडियो को देखिएगा। बहुत खास वीडियो है। काफ़ी लंबे समय से युवा इसकी तैयारी कर रहे थे। आखिर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने CET के आयोजन से दूरी बनाई है, क्यों दूरी बनाई है? सबसे पहले इस नोटिस को पढ़ते हैं कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि CET का आयोजन एनटीए यानी नेशनल टेस्ट एजेंसी करती है, मगर एनटीए की तरफ से आयोग को, को कभी रिस्पॉन्स नहीं दिया गया है। अध्यक्ष ने कहा है कि इसलिए मुख्य सचिव संजीव कौशल और मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव वी उमाशंकर को स्पष्ट कह दिया है कि CET का आयोजन में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का कोई रोल नहीं है, इससे आयोग स्वतंत्र है, इसका आयोजन प्रदेश सरकार करवाए। उन्होंने कहा कि जैसे शिक्षक भर्ती में एच टेट का आयोजन का कोई संबंध नहीं है, उसी तरीके से CET के लिए आयोग का कोई संबंध नहीं है। जैसे एच टेट पास कर युवा आवेदन करते हैं, वैसे CET के बाद जो है उम्मीदवार आवेदन करेंगे। और इसके साथ साथ हरियाणा सरकार के ग्रुप सी और डी पदों के लिए होने वाली कॉमन एबिलिटी टेस्ट की तारीखों पर लगभग 12 लाख बेरोजगार युवाओं की नज़र है, मगर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने CET के आयोजन से दूरी बना ली है। अब इसका आयोजन पूरी तरह से प्रदेश सरकार पर छोड़ दिया गया है। जिन 12 लाख उम्मीदवारों ने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराया है वे इंतजार कर रहे हैं CET की तारीखों का पता चल जाए, मगर अभी तक तारीखों का कोई ऐलान नहीं हुआ है। हालांकि वन टाइम रजिस्ट्रेशन गत 10 जुलाई को पूरी हो चुकी है और 15 जुलाई को फीस जमा हो चुकी है, मगर अभी तक CET की तारीख तय नहीं हुई है। CET का आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने किया है। तो कहीं ना कहीं सरकार कर क्या रही है, hssc पल्ला क्यों झाड़ रहा है, ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन ग्रुप डी के सोलह हज़ार पदों की जानकारी अभी आ चुकी है। अब आईटीआई के अनुदेशकों के परिणाम निकालने भी शुरू होने से संबंधित घोषणा की गई है। आपको बता दें कि hssc का ढिलमिल रवैया ही काफ़ी युवाओं को ओवरेज कर रहा है। भर्ती न निकाल पाने के कारण, एग्जाम न करवा पाने के कारण काफ़ी युवा परेशान है। तो आप इस विषय में क्या कहना चाहते हैं, कमेंट करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, क्योंकि सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी आपको Youth Indian पर ही दी जाती है। धन्यवाद, जय हिंद।